अगर आपके पोर्टफोलियो में ऐसी कोई कंपनी है जिसमें आपने अच्छा खासा पैसा लगा रखा है और अचानक से वो कंपनी डीलिस्ट हो जाती है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप ये वीडियो पूरा देखिएगा, आपको सब पता चल जाएगा। क्योंकि कंपनी डीलिस्ट होती है तो वो ऐसे ही नहीं होती, उसकी भी कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं। क्योंकि कंपनी, कोई भी कंपनी जो होती है वो किसी भी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट होती है और उसके कुछ कंडीशन, कुछ शर्त होती है, कुछ टर्म्स होते हैं, कुछ कंडीशंस होते हैं, जिसके तहत ही कंपनी डीलिस्ट होती है। ऐसे नहीं कि कोई भी कंपनी किसी भी स्टॉक एक्सचेंज में आके लिस्ट हो गई और कभी भी डीलिस्ट, डीलिस्ट होके भाग गई, आपका पैसा लेके भाग गई, ऐसा नहीं होता कभी भी। सो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। हम इस वीडियो में ऐसी ही कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं जो डीलिस्ट हो चुकी है और उसकी ट्रेडिंग बंद हो गई है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, कौशल कुशल लिमिटेड एक ऐसी कंपनी है जो डीलिस्ट हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हो suspended due to panel reason, तो कंपनी को सस्पेंड कर दिया गया है और, और ये डीलिस्ट हो चुकी है कंपनी मार्केट से, ठीक है। अभी फिलहाल इसकी कोई भी ट्रेडिंग मार्केट में नहीं हो रही है, स्टॉक एक्सचेंज में बीएसई की साइट पर ये दिखाया गया है। तो इसमें कोई भी 10 जून 2022 को ये जो है सस्पेंड कर दी गई थी, इसमें कोई भी ट्रेडिंग नहीं हो रही है स्टॉक एक्सचेंज में, ठीक है। तो अभी जिन लोगों के पास ये शेयर है वो परेशान हो रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है दोस्तों। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं delisting company होती क्यों है, आखिर ऐसा क्या होता है कि कंपनी डीलिस्ट हो जाती है किसी भी स्टॉक एक्सचेंज से। देखो दोस्तों, डीलिस्टिंग एक्चुअली में दो तरह की होती है, एक होती है वॉलेंट्री डीलिस्टिंग और एक होती है कंपलसरी डीलिस्टिंग। तो वॉलेंट्री डीलिस्टिंग में आता है कि मान लीजिए ट्रेडिंग कम होती है किसी शेयर में, मान लीजिए कंपनी की जो शेयर है उसमें ट्रेडिंग बहुत कम होती है, कभी कभार कोई आ गया बायर या कोई सेलर आ गया, है ना, तो उसमें क्या फ़ायदा, कंपनी, कंपनी किसी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है और तो क्यों करते हैं उसमें ट्रेडिंग वगैरह हो जिससे कि कंपनी की लिस्टेड फीस निकलती रहे, तो वो भी नहीं निकलेगी तो क्या फ़ायदा। तो एक तो ये होता है कि कंपनी में ट्रेडिंग कम होती है, ठीक है, या कंपनी बैंक्रप्सी घोषित कर देती है कब तब कंपनी वॉलेंट्री में आकर के डिलिस्टिंग हो जाती है, ठीक है। या फिर कंपनी क्या करती है, प्राइवेट कंपनी होना चाहती है। प्राइवेट कंपनी का मतलब ये है कि ये लिमिटेड कंपनियां होती हैं, ठीक है, कुशल लिमिटेड है। जब ये company Kushal private limited company होना चाहेगी, प्राइवेट लिमिटेड का मतलब है कि सारा जो भी शेयर है इस कंपनी के, वो प्रमोटर्स जो हैं वो ये चाह रहे हैं कि हम सारे शेयर खुद ही रखें, हम स्टॉक में एक्सचेंज में ट्रेडिंग नहीं करवाएंगे, किसी को हम शेयर होल्डिंग नहीं देंगे किसी को भी, ठीक है। तो इसलिए कई बार प्रमोटर्स खुद डीलिस्ट करवा देते हैं और कई बार सेबी या फिर एनएसई या फिर जो सेबी जो है या फिर जो भी स्टॉक एक्सचेंज है वो खुद ही करवा देता है, मतलब डीलिस्ट कर, वो खुद डीलिस्ट कर देता है। वो क्यों करता है एक्चुअली, वो तो हो गया वॉलेंट्री, जिसमें मार्केट में जो कंपनी है वॉलेंट्री डीलिस्टिंग के अंदर आता है। मोटे तौर पर बता दूं कि कंपनी के जो मालिक हैं, प्रमोटर्स हैं, वो खुद डीलिस्ट करवाते हैं, ठीक है।
और एक होती है कंपलसरी डीलिस्टिंग, उसमें क्या होता है कि सेबी खुद ही डीलिस्ट कर देती है, सेबी कर दी है डीलिस्ट। और उसमें कंपनी सेबी क्यों डीलिस्ट करती है कि भाई ऐसा है, तुमने कंपनी अपनी लिस्ट करवाई थी हमारे स्टॉक एक्सचेंज में, लेकिन तुम हमारे कंप्लायंस जो हैं, जो हमारे कंप्लायंस हैं उनको पूरा नहीं कर पा रहे हो, हमारे जो भी शर्तें हैं, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन है भैया, तुम्हारी शिकायतें बहुत आ रही हैं, तुम्हारे इस स्टॉक में हम तुम्हारे इस स्टॉक को डीलिस्ट कर रहे हैं अपने स्टॉक एक्सचेंज से, ठीक है। तो दो तरीके की डीलिस्टिंग होती है, वॉलंटरी डीलिस्टिंग और, और कंपलसरी डीलिस्टिंग, ठीक है। और ये तो कंपनी ये जो है डिलिस्ट हो चुकी है। अब देखो वॉलंटरी डिलिस्ट में क्या होता है, एक फ्लोर प्राइस डिसाइड किया जाता है, ठीक है, एक फ्लोर प्राइस डिसाइड किया जाएगा, एक प्राइस डिसाइड किया जाएगा जिसको फ्लोर प्राइस डिसाइड कहते हैं, फ्लोर प्राइस कहते हैं, जिसके तहत शेयर होल्डर जो है रिवर्स बुक बिडिंग लगाएंगे। उस प्राइस के तहत हो सकता है वो उससे ऊपर लगा दें या फिर कुछ लोग उसी के बराबर लगाएं, बिडिंग लगाई जाती है, ठीक है। जो जो शेयर होल्डर है उसको और जो बिडिंग लगाते हैं उसको रिवर्स बुक बिडिंग लगाते हैं, बिडिंग कहते हैं, ठीक है। तो जैसे कि कंपनी का आईपीओ आता है तब तो कंपनी बिडिंग लगाती है कि हम इस प्राइस पर अपना आईपीओ मतलब मार्केट में ला रहे हैं। लेकिन जब डीलिस्ट होती है तब रिवर्स बुक बिडिंग, जब शेयर होल्डर्स बिडिंग लगाते हैं, ठीक है, रिवर्स बुक बिडिंग लगाते हैं, तो वो क्या किसके तहत लगाते हैं, फ्लोर प्राइस जो डिसाइड किया गया है उसके तहत। अब इसमें क्या है कि हो सकता है कि अगर कंपनी का जो फ्लोर प्राइस है उसके आसपास ही लगा दें या फिर उससे ज़्यादा पर लगाएं। अगर फ्लोर प्राइस की जो प्राइस है, फ्लोर प्राइस है, अगर उस और उसमें रिवर्स बुक बिडिंग जो लगाई जा रही है शेयर होल्डर्स के द्वारा, अगर उससे ऊपर लगाई गई है तब भी शेयर होल्डर्स को फिर अगर उसमें मान लीजिए 50 शेयर होल्डर्स है किसी कंपनी में और उन्होंने रिवर्स बुक बिडिंग लगाई, ठीक है, और उनमें से 40 ऐसे लोग थे जिन्होंने जो फ्लोर प्राइस डिसाइड किया गया था उससे ऊपर उन्होंने बिडिंग लगाई थी, ठीक है, तो प्रमोटर्स जो है उसको उसी रेट पर बाय करेंगे, ठीक है, क्योंकि वहां पर वोटिंग ज़्यादा है उस प्राइस की, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, क्योंकि वॉलंटरी है, क्योंकि ये किस में आता है, वॉलंटरी delisting में आता है। वॉलंटरी delisting में क्या होता है कि प्रमोटर्स खुद डीलिस्ट करवाते हैं। तो भाई आप डीलिस्ट करवा रहे हो तो ठीक है, हम तो वैसे बेचना नहीं चाह रहे थे आपके शेयर को, अगर आप डीलिस्ट करवा भी रहे हो तो हम आपके शेयर को बेचेंगे, तो हमें ये रेट पे हम आपको ये शेयर बेचेंगे। वहां पर क्या है, आप मालिक हो, ठीक है, जैसे कि आईपीओ में वो मालिक होते हैं कि हम इस रेट पर आईपीओ लाएंगे, अब वहां पर आप मालिक हो, रिवर्स बुक बिडिंग में आप मालिक हो, आप जितना चाहोगे वहां पर आप प्रमोटर्स को बेचेंगे, ठीक है। और और कंपलसरी delisting में क्या होता है कि एक सेबी द्वारा जो है क्या बोलते हैं, फेयर वैल्यू डिसाइड किया जाता है, जिसके तहत फेयर वैल्यू एक डिसाइड किया जाएगा कंपनी का, जिसके तहत जो भी वैल्यू डिसाइड की जाएगी उसी के तहत प्रमोटर्स जो है उस कंपनी के शेयर्स को बाय करेंगे उल्टा। अब सर हमें पता कैसे चलेगा देखो कंपनी डिलिस्ट तो हो गई, ठीक है। अब अखबार के द्वारा, न्यूज़ के द्वारा, मीडिया के द्वारा ये आप पता कर सकते हैं कि कंपनी डिलिस्ट होगी तो उसके एक महीने तक बिडिंग लगती है, एक महीने तक आप शेयर को बेच सकते हो प्रमोटर्स को। अगर आप नहीं भी बेचते हो तो उसके एक साल बाद तक भी बेच सकते हो, कंपनी आपके शेयर को खरीदेगी, ठीक है। और आप फिर भी नहीं बेचते हो तो आपका ट्रेड शेयर शेयर जो है ट्रेडिंग नहीं होगी, लेकिन आपको डिविडेंड वगैरह जो भी होगा वो आपको मिलता रहेगा। लेकिन अच्छा सॉल्यूशन ये है कि उसको सुलटा दिया जाए कि भाई साइड में हो जा बस, ठीक है, उसको सुलटाना ही बेटर रहता है। तो सर हमें पता नहीं चल पा रहा है कि हम कब, कब, कित, क्या, क्या बिडिंग लग रही है, कब तक हम बेच सकते हैं। सर आपके पास जो भी आपने जहाँ पर भी ये बाय किया था शेयर, आप उसके स्टॉक ब्रोकर से, आप जो भी है आपका ब्रोकर, उससे बाय करके पूछ सकते हो, बिल्कुल सिंपल वे है। क्योंकि कंपनी बहुत छोटी थी ये, इसके बारे में ज़्यादा नॉलेज भाई मुझे तो नहीं मिल पाई है। बाकी अगर किसी को मिल जाए तो अच्छी बात है कि कंपनी का क्या बिडिंग प्राइस है और क्या टाइमिंग है इसका, ठीक है। तो आप अपने स्टॉक ब्रोकर से बात करके पता कर सकते हो, सिंपल है, आपको कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपको परेशान नहीं होना है। आप स्टॉक ब्रोकर से, ब्रोकर से बात कीजिए और उससे सब पता चल जाएगा। सर हम तो बेच ही नहीं पा रहे हैं, अगर हम नहीं बेचा तो क्या होगा? दोस्तों आप नहीं बेचोगे तब भी आपको डिविडेंड वगैरह मिलता रहेगा, बस यही है कि आपको जो शेयर जो है वो ट्रेडिंग नहीं होगी उनकी, ठीक है, ट्रेडिंग नहीं हो पाएगी मार्केट में, क्योंकि उसकी ट्रेडिंग बंद कर दी जाती है। तो इससे बेटर यही होगा कि आप इसको बेच दें, कंपनी को दे दें, ठीक है। तो ये होता है डीलिस्टिंग का। तो बहुत ज़रूरी है, आपको जानना ज़रूरी है। कभी आपके कोई शेयर ऐसा है जो सस्पेंड हो गया, डीलिस्ट हो गया, तो आपको क्या करना है। आपको मान लीजिए आपने कोई दुकान खोली, बंद हो जाएगी, तो उसके बाद आप क्या करोगे, तो वो सब पता होना चाहिए आपको, ठीक है। सर हम नहीं बेचना चाह रहे हैं इसको, सर वेट तो सर आप वेट कीजिए, कंपनी अगर फ्यूचर में अभी ट्रेडिंग होती है इस कंपनी में, दोबारा लिस्टिंग होती है तो आपके शेयर फिर ट्रेडिंग करने लग जाएंगे। अगर आप नहीं बेच पा रहे हो तो आपको डिविडेंड वगैरह मिलता रहेगा, बस ये है कि ट्रेडिंग नहीं होगी। अगर फ्यूचर में कभी delisting के बाद फिर लिस्टिंग होती है तो फिर वही सेम चलेगा, ठीक है। तो ये था कुशल लिमिटेड कंपनी लिस्ट हो चुकी है और आपने अपने अपने स्टॉक ब्रोकर से बात कीजिए और अपने शेयर को बेच दीजिए कंपनी के मालिक को। सो वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट्स करके बताइएगा कैसा वीडियो लगा, लाइक कर लीजिएगा और एक बार बताइएगा जरूर कि किस किस के पास कितने कितने शेयर से शेयर थे, ठीक है, कमेंट्स करके। Thanks for watching and subscribe now.